हेलो दोस्तों, MRAC Technician में फिर से एक नई वीडियो के साथ आपका दोस्त अफजल आलम। आज का जो हमारा वीडियो है, इस वीडियो में हम लोग डिफ्रोस्ट टाइमर के बारे में जानने वाले हैं। यह इक्विपमेंट एक फ्रिज का है जो डबल डोर का फ्रिज में यूज़ किया जाता है डिफ्रोस्ट टाइमर। इसका फंक्शन हम आपको बताएंगे कि ये कैसे काम करता है और अगर आपका ख़राब हो जाता है ये टाइमर तो आप कैसे इसको पहचानेंगे। उसके साथ साथ हम लोग बात करेंगे ये बायोमेटल के बारे में कि बायोमेटल को भी कैसे चेक किया जाता है और ये अच्छा है कि ख़राब है, दोनों का फंक्शन क्या है और ये टाइमर और बायोमेटल दोनों का फंक्शन के बारे में हम लोग जानेंगे कि अगर ये हमारा ख़राब हो जाता है टाइमर तो क्या प्रॉब्लम हमको फेस करना पड़ेगा, इसके बारे में हम जानेंगे और इसको कैसे हम फाइंड आउट कर सकते हैं प्रॉब्लम को। एक एक करके देखेंगे। वीडियो को आप शुरू से लेकर लास्ट तक देखेंगे तो समझ में आएगा में आएगा। ऑलरेडी हम एक ड्राइंग बना दिए हैं आप लोगों के सामने। ये ड्राइंग में आप देख सकते हैं कि किस तरह से इसका फंक्शन है। तो इसके अंदर चार पॉइंट होते हैं, जैसा कि आप पॉइंट देख रहे होंगे, एक पॉइंट है ये और एक दो तीन, तीन पॉइंट यहाँ पे है और एक पॉइंट यहाँ पे है, मतलब टोटल चार पॉइंट। तो यहाँ पे हमने कनेक्शन बनाया है चार पॉइंट का। तो आपको हम यहाँ नंबरिंग भी दिखा देते हैं, इसके अंदर जो नंबरिंग है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसमें HVAC chiller related और बाकी डोमेस्टिक कमर्शियल जो भी है सब अब वीडियो अपलोड करते हैं। यहाँ पे देख रहे हैं ना, ये एक पॉइंट लिखा हुआ है, चार नंबर लिखा हुआ है, तीन नंबर लिखा हुआ है, दो नंबर लिखा हुआ है, मतलब दो तीन चार और एक, टोटल नंबर ऑफ कितना क्वांटिटी हो गया चार। तो ये चारों का कैसे फंक्शन है, कैसे काम करता है, वो हम बात करेंगे। इसके अंदर एक देखिए यहाँ पे मोटर भी है, जब ये रनिंग होता है तो इसके अंदर जो ये देख रहे हैं ना पॉइंट, ये घूमने राउंड होने लगता है स्लो स्पीड में। और ये टाइमर का जो काम है अभी आपको हम बताते हैं। अभी देखिए ये सेम आपका जो है, जो टाइमर है हमारे पास, वो टाइमर का हम एक ड्राइंग यहाँ पे बनाए हैं जो आप लोगों को समझने में आसानी होगा। एक एक्सप्लेन करने के लिए टाइमर पे भी हम एक्सप्लेन करेंगे, साथ में चेक करके क्लैम्प मीटर के जरिए, और उसके साथ हम लोग ड्राइंग से पहले समझ लेते हैं। तो एक तीन चार और दो, ये टोटल चार पॉइंट है। तो एक से तीन के बीच में जो मोटर का कनेक्शन किया हुआ रहता है, जो हम लोग पावर सप्लाई देते हैं न्यूट्रल और फेज, तो हम एक और तीन के बीच में देते हैं। ठीक है, ये कंप्लीट हो गया। अब तीन से चार के बीच में है, नॉर्मली क्लोज पोजीशन में रहता है, मतलब इसके अंदर जो पॉइंट है ना तीन से चार जो है नॉर्मली क्लोज पोजीशन में रहेगा और ये कंप्रेसर के लिए जाता है, टू कंप्रेसर। देखिए यहाँ पर लिखे हैं टू कंप्रेसर, और उसके बाद तीन से जो दो का पॉइंट है ये जो है हमारा हीटर के लिए जाता है। तो ये कैसे काम करता है, ये तीन से चार के बीच जो है ना नॉर्मली हमारा जो सिस्टम चलता है फ्रिज जो है आठ घंटा तक जो है कंप्रेसर को ये रनिंग रखता है, मतलब कंप्रेसर को एनसी पॉइंट में बनाए रखता है एट आवर्स के लिए। जैसा कि यहाँ पे इस पे लिखा हुआ रहेगा, दिखाते हैं आप लोगों को। देखिए ये एक साइकिल इसका कंप्लीट कितना टाइम में होता है, seven hours fifty four minutes, मतलब नियर अबाउट आठ घंटा के हो गया, समझ गए। एट आवर्स तक जो है ये पॉइंट थ्री और फोर ये दोनों जो हमारा क्लोज पोजीशन में होना चाहिए, मतलब इसके अंदर जो है तीन नंबर और चार नंबर ये क्लोज पोजीशन। तो हम ये लेते हैं, इसको कंटिन्यूटी सेट में करते हैं, ये कंटिन्यूटी पॉइंट पे कर दिए और एक पॉइंट को तीन में लगाते हैं और एक पॉइंट को चार में। ये हमारा क्या है, कंटिन्यू पॉइंट है, नॉर्मली क्लोज है एनसी पॉइंट। जैसा आप देख रहे हैं ये हमारा एनसी पॉइंट है, बीच वाला हमारा तीन, तीन नंबर है, ठीक है। अब तीन से दो चेक करते हैं तो ये हमारा एनओ पॉइंट है, मतलब ये हीटर का जो कनेक्शन जा रहा है ये एनओ पॉइंट है, ठीक है। और ये तीन से चार जो है हमारा ये एनसी पॉइंट आ रहा है, ठीक है। तो इस तरह से ये हमारा टाइमर जो है सही बता रहा है। तो हम लोग चेक करेंगे तीन से दो के लिए हीटर का कमांड जा रहा है कि नहीं जा रहा है, मतलब आठ घंटा साइकिल कंप्लीट होने के बाद हीटर डिफ्रोस्ट मोड में भेज रहा है कि नहीं। तो उसके लिए हम लोग कैसे चेक करेंगे, इसके अंदर देख रहे हैं ना, ये यहाँ पे एक पॉइंट है, नॉब बना हुआ है, तो इसको डायरेक्टली हम अभी फ़िलहाल टेस्टर से, ये साइकिल आठ घंटे का चलता है, लेकिन फ़िलहाल हम लोग टेस्टर से इसको राउंड करके देखते हैं, उतना मतलब पॉइंट पे लेके आते हैं इसको। देखिए वाला जो लाइन है ना, इसके सामने एकदम नॉब आएगा और बहुत ही स्मूथली आपको ये करना है, नहीं तो वापस कंप्रेसर मोड में चल जाएगा। तो हमको हीटर के लिए, क्योंकि ज़्यादा देर के लिए नहीं है, आठ से दस पंद्रह मिनट के लिए हीटर ऑन होता है तो उसका साइकिल का रेशियो बहुत कम होता है, तो हम लोग को उसी हिसाब से ये राउंड करना है। साइकिल कंप्लीट होने के बाद जब ये हीटर मोड में जाएगा तो थोड़ा सा हल्का कट करके साउंड आएगा तेज़। देखिए ये कट से साउंड आया। अब हमारा जो है ये हीटर मोड में चले गया। तो अभी हम चेक करते हैं, हमारा तीन से दो के बीच आना चाहिए। तो अभी जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे अभी, तो अभी हम लोग जो है इसको तीन से, अब जो है हम लोग इसको तीन से दो चेक करेंगे। मतलब जो हमारा ये थ्री टू, थ्री, थ्री से लेकर टू, अभी जैसे कि जो हमारा ये जो है थ्री टू जो है ये नॉर्मली ओपन पोजीशन में एनओ पॉइंट है और हमारा एनसी पॉइंट था ये जो आठ आवर्स चलेगा, लिख देता हूँ मैं, ये एट आवर्स रनिंग है, ठीक है।
और ये हमारा ज़्यादा नहीं 15 मिनट्स, इससे कम ज़्यादा वो टाइमर के ऊपर डिपेंड है और रहता है, 15 मिनट्स का समथिंग रहता है। तो अभी हम लोग चेक करेंगे, तीन से चार हमारा पॉइंट उस टाइम आ रहा था, ठीक है, जब हमारा कंप्रेसर मोड में था, जो कि अभी देखिए तीन और चार में नहीं आ रहा है। तो अब देखिए तीन और चार में हमारा जो है नहीं आ रहा है, और तीन और दो में चेक करते हैं तो ये तीन और दो में हमारा ये बताने लगा, मतलब इसका मतलब ये हमारा टाइमर जो है सही है। तो ये हमारा टाइमर सही है क्योंकि इसमें हमारा जो है एट आवर्स का जो साइकिल कंप्लीट होने के बाद वापस हमारा डिफ्रोस्ट के लिए हीटर को कमांड जा रहा है, मतलब कंप्रेसर का भी कमांड मिल रहा है, हीटर का भी कमांड मिल रहा है। तो इस तरह से हम लोग जो है ये टाइमर को चेक कर सकते हैं, फाइंड आउट कर सकते हैं। अगर ये हमारा काम नहीं करता है तब क्या प्रॉब्लम आएगा, हमारा एवोपरेटर कॉइल के पास बहुत ज़्यादा आइस आ जाएगा और आइस आने के चलते में प्लस में कूलिंग भी आपको नहीं मिलेगा, बहुत सारा प्रॉब्लम आपको जो है फेस करने को मिलेगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा टाइमर चेक करने का प्रोसीजर। अगर आप लोगों को हमारा वीडियो अच्छा लगा, पसंद आया, तो आप लोग हमारे वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, दोस्तों तक पहुंचाएं, और जो भी कमेंट्स में डाउट है आप लोग ज़रूर पूछें। चलिए फिर अपना ख्याल रखें, फिर मिलते हैं दूसरे वीडियो में किसी दूसरे टॉपिक के साथ।